हलो गाई स्वागात है मैं हूँ सेंपाय नेटवर्क और आज हम बात करने जा रहे हैं एक और इंट्रेस्टिंग निउस के बारे में तो आपको तो यादी होगा लास्ट महीना यानि कि फेबुररी को मतलब कि 12 फेबुररी को My Hero Academia का first movie यानि कि My Hero Academia two heroes आया था PVR इंडिया के theaters में तो My Hero Academia movie one PVR theaters में आने के बाद हमें कुछ interesting चीज़े जानने को मिला पहली बात तो ये है कि कुछ limited शहरों की PVR में ही ये movie release हुआ था और एक बहुत interesting चीज़ हमें देखने को मिला कि कुछ जगाओं में इतने लोग film को देखने गए कि theater पुरा house full हो गया था और कुछ जगाओं में तो ये भी देखने को मिला था कि बस एक ही लोग film को देखने गए थे तो तेंकी नोको को देखने के बाद हमने ये तो expect किया ही था कि My Hero Academia ज़ादा success नहीं ला पाएगा और वो वी Indian theaters में क्योंकि देखिए तेंकी नोको का release directly जपैन के बाद इंडिया में ही हुआ था जो कि एक बहुत ही बड़ी बाद था और सबसे बड़ी बाद तो ये है कि डिरेक्टर माको तुशिंकर खुद इंडिया में आये थे और यहाँ My Hero Academia Movie 1 को देखिए पहली बाद तो ये दो साल पुराना मूवी है और लगबख सब ने ये मूवी देख लिया है और ये ग्लोबल रिलीज नहीं था इसलिए हमें ज़्यादा मजा भी नहीं आया क्या कहें ये फैंस के दिल रखने वाला रिलीज था इसलिए कुछ जगा पर लोग देखने को गए और कुछ जगा पर बस थेटर्स में एक ही बंदा देखने को मिला तो अगर आपने मेरा लास्ट वीडियो माही रिलीज के उपर जो मैंने बनाया था वो आपने अगर गौर से देखा होगा तो आपको ज़रूर पता होगा कि मैंने कहा था कि माही रिलीज में मूवी टू भी पिविया ला सकते है और हाँ गाइस वही हुआ मतलब ये बात एक कॉमन सा बात था क्योंकि CBFC यानि की इंडियन फिल्म का सार्टिविकेशन जो बौर्ड है वहाँ पर लास्ट ये डिसेंबर से ही दोनु मूवी का सार्टिविकेट था मतलब इंडियन रिलीज का सार्टिविकेट इसलिए ये बात साब था कि Movie 2 भी आएगा लेकिन सवाल था कि आएगा कब तो जी हागा इस Movie 1 रिलीज के एकदम एक महिने बाद ही PVR Theaters रिलीज कर रहे है My Hero Academia Movie 2 यानि कि My Hero Academia Movie 2 Heroes Rising रिलीज हो रहा है 12th March 2021 को तो जैसा कि मैंने लास्ट रिलीज में भी ट्रेलर के अनालिसिस किया था और यहाँ पर भी अनालिसिस करने से मुझे ये पता चल रहा है कि इस Movie को भी शायद चायना से लाइसेंसिंग किया गया है मतलब शायद कम पैसों में हो गया होगा लेकिन लास्ट वीडियो का कमेंट देखकर मुझे ये लगा कि आप लोग My Hero Academia का नहीं Demon Slayer का रिलीज डेट चाते है तो इस बारे में भी हमने latest update जानने की बहुत कोशिश की और हमारे पास है भी तो एक बंदिन Instagram में जाके PVS Cinemas Officials को ये पूचा है कि क्या आप लोग Demon Slayer Movie Distributors के साथ टच में है जिससे की ये मुवी इंडिया में रिलीज हो सके तो reply ने PVR ने ये बताया है कि अभी तक producer का consent उन्हें नहीं मिला यानि कि producers ने अभी तक हा नहीं कहा तो इससे तो ये बात साफ हो ही गया है कि मुवी कब आएगा ये नहीं इसके बारे में हमें अभी तक नहीं बता लेकिन जिस अंदाज में PVR ने reply देया है इससे ये लग रहा है कि मुवी आएगा लेकिन थोड़ा सा वक्त लगेगा मतलब आप देखी सकते हैं My Hero Academia का दो मुवी इतना simultaneous से रिलीज हुआ कि देखे लग रहा है Demon Slayer का मुवी भी April के 12 को ही आजाए लेकिन ऐसा होने का chances बहुत ही काम है तो My Hero Academia का लास्ट मुवी जो PVR में आया था उसे देखकर ही लग रहा है इस मुवी का audience कैसा होगा और मुझे लगता है PVR को पहले से पता था कि audience ऐसा ही आएगा तो मैं बस यही कहना चाहूंगा कि movie 2 पुराना नहीं है आपको देखने जरूर जाना चाहिए क्योंकि हमें इंडिया में anime को support करने का मौका बहुत ही कम मिलता है और जब मिल रहा है तो support कर ही देते है तो guys क्या आप excited है movie को लेकर हमें comment में बताइए और Demon Slayer movie release के बारे में और जानने के लिए हमाने channel के साथ बने रही है और आज के वीडियो में बस इतना ही मिलते हैं आगे एक और नए वीडियो के साथ